तुमने रात यहीं बिताई, यहीं लेती थी तुम? भाई ये है बदमाश, इसके भाई का नाम रखा है टपुआ, इन दोनों का नाम है टपुआ बदमाश। इन्हें मैं रात को रोटी डालता हूँ, मॉर्निंग में भी रोटी डालता हूँ इनके लिए। ये देखो मच्छरदानी मैंने डाल रखी है, तो ये यहीं पे बैठते हैं। भाई इनकी मर्जी है, वैसे ये घूमते रहते हैं आवारा बदतमीज, आवारा पिल्ला, टपुआ बदमाश। ये पूरे गाँव के अंदर घूमते हैं और जब इनके खाने का टाइम होता है ना तभी आ जाते हैं मेरे घर के बाहर। और जब भी इनकी मर्जी होती है तभी ये यहाँ पे बैठते हैं रात को, जब इनकी मर्जी होती है तब ये यहाँ पे नहीं बैठते हैं और वही पता नहीं कहाँ पे जाके बैठते हैं। आज भाई मैं जमुना को आपको दिखाता हूँ चारों तरफ से। आप में से कई भाइयों को नॉलेज है और कई भाई ऐसे भी होंगे जिनके पास बहुत पहले से गाय होंगी। भाई एक बार आप देख के बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है। मैं एक बार इसे चारों साइड से दिखाता हूँ, आप बताइए भाई ये प्रेग्नेंट है या नहीं है। वैसे तो इसे चौवन डेज हो चुके हैं। सबसे पहले तो मैं कोशिश करता हूँ कि इसके एंड दिखा पाऊँ, जिससे इसके थनों से कुछ भाई अंदाजा मिले तो बताना। कहीं ये लात ना मार दे भाई, वैसे मारती तो नहीं है। ये देखो भाई नीचे साइड आप देखो, कुछ भी आपको कुछ भी भाई आपको पता चल रहा है। देखो ये भाई इसका एंड साइड है और भाई ये देखो इसका पेट है। इधर से एक बार दिखाता हूँ, पीछे से देखो और इस साइड से देखो। इस साइड से तो भाई बहुत ज्यादा बड़ा पेट लग रहा है मुझे। मेरी जो श्यामा है ना प्रेग्नेंट है, उससे मैंने इससे कंपेयर किया है तो भाई उसका भी इस साइड पेट जा रहा है। ये देखो इसके ऐसी करके लाइन बन रही है ना, और ये लाइन मेरे ख्याल से इस वजह से बन रही है कि ये पेट यहाँ से बढ़ रहा है। कल भाई मेरी एक डॉक्टर से भी बात हुई थी, बहुत ज्यादा नॉलेज थी उन्हें। तो उन्होंने बताया था कि कुछ केसों में ऐसा होता है कि गाय कंसीव कर जाती है, इसके अंदर दो ओवरी का सीन रहता है कुछ, और दूसरी ओवरी से बराबर हीट आती रहती है इक्कीस दिन बाद, और ये सब होता है हार्मोन्स की वजह से। उस केस में क्या होता है, एक कोई इंजेक्शन बताया था उन्होंने, वो लगता है। उससे पहले उन्होंने बोला था कि एक बार आप चेक करा लेना। तो एक बार आप बताइए देख के, इधर से देखो, ये देखो ये पेट इस साइड से बढ़ रहा है ना, और भाई इसके बाल भी बहुत ज्यादा टूट रहे हैं। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो बहुत ज्यादा बाल टूट रहे हैं। अब एक बार मैं पीछे से कोशिश करता हूँ दिखाने की। हाँ ये देखो, आप पीछे साइड से देखो, यहाँ से थोड़ा सा मुझे ये लग रहा है, ये ये जो आगे वाले थनों में आप देख रहे हो ना, थोड़ी सी स्किन सी लूज हो रही है, इससे मुझे थोड़ा सा अंदाजा लग रहा है। मुझे भाई इतनी नॉलेज नहीं है, बाकी थोड़ा सा मुझे अंदाजा तो लग रहा है कि ये भाई प्रेग्नेंट है, क्योंकि इसका ये पेट ज्यादा बड़ा है इसलिए। अगर आपको कुछ भी समझ में आ रहा हो इसमें कि भाई क्या है, भाई रुक जाए तो बहुत बढ़िया है, इसके लिए भी बढ़िया है, मेरे लिए भी बढ़िया है। जब भी मैं इसके पीछे खड़ा होता हूँ ना, मुझे पता चलता है कि इस साइड इसका पेट थोड़ा सा ज्यादा बड़ा है। और यही चीज मैंने श्यामा के अंदर नोटिस की है, जब भी मैं इस साइड खड़ा हो रहा हूँ तो इस साइड श्यामा का पेट ज्यादा बड़ा है, और बिल्कुल यही चीज जमुना के साथ हो रही है। तो इन सारी चीजों से मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार इसने कंसीव कर लिया है। कुछ कंफर्म भी नहीं है, थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है कि इसने कंसीव कर लिया है। और बाकी एक लकीर है ना, वो इसके भी ऐसी बनती है। अभी तो ये खा पी के खड़ी है तो इतना पता नहीं चल रहा है, वो लकीर इसके पता चलती है साफ साफ, इसके तो खाने पीने के बाद भी पता चलती है साइड में। ये देखो जो ऐसे शेप में आ रही है हल्की सी, पता नहीं वीडियो के अंदर आपको दिख रही होगी ये वाली, किसी को थोड़ा सा भी आइडिया हो तो बताना। ये वाली रोटी लेके आया हूँ मैं इस मुर्गी के लिए। भाई आज इसे रोटी डाल के देखता हूँ, गेहूं तो उसने खाए नहीं थे, सिरिंज से आटा घोल के पिला दिया था। वही चीज मैं कर रहा हूँ इसके साथ, थोड़ी सी से रोटी डाल के देखते हैं। वैसे एक चीज तो है, पहले से तो प्रोग्रेस है इसके अंदर। ये बैठने तो लगी है बट भाई ये चल नहीं पाती है। खड़ा करता हूँ इसे, देखो है, इसका बैलेंस नहीं बनता है, अब थोड़ा थोड़ा सा बनने लगा है। पहले तो क्या था, जब इसे खड़ा करो ना तो भाई ये लुढ़क जाती थी, बट अब ये इसे खड़ा करो ये आराम से बैठ जाती है ऐसे। इससे रोटी खिला के देखता हूँ, अगर ये नहीं खाएगी तो फिर मैं हाथों से छोटे छोटे टुकड़े करके इसके मुंह के अंदर डालूंगा। अब ये भाई चुंग रही है, अब जल्दी ठीक हो जाएगी, ये धीरे धीरे करके चुंगने लगेगी। तो अभी भाई मैं इससे यहीं पे रोटी डाल देता हूँ, जब भी इसकी मर्जी होगी तब ये रोटी खा लेगी। तो दोनों हाथों से, एक हाथ से इसका मुंह पकड़ के उसके चोंच के अंदर काफी सारी रोटी डाल दी है, बची हुई रोटी मैंने यहाँ पे डाल दी है। अब ये जब भी अच्छा महसूस करेगी तब ये सारी रोटी खा लेगी। इसे बैठने देते हैं और यहीं पे बंद करते हैं कमरे के अंदर, क्योंकि जब तक ये प्रॉपर ठीक नहीं होगी तब तक इसे इसी के अंदर रहना पड़ेगा। जब भी मैं इस वाले घर में मुर्गी को खिलाने के लिए आता हूँ तब मैं इसे बंद कर देता हूँ, ताकि भाई ऐसा ना हो कि गलती से मैं भूल जाऊँ। फिर से वहीं पे सूंघने के लिए गया है। जब भी मैं आता हूँ यहाँ पे मुर्गी को खिलाने के लिए सबसे पहले मैं सुल्तान को बंद करता हूँ, क्योंकि इसका भाई बहुत रिस्क है, वो उसी साइड देख रहा है, इसे पता है भाई उसके अंदर मुर्गी है। भाई आज मैं आया हूँ अपनी बरसीम काटने के लिए, और भाई बहुत दिनों के बाद आया हूँ मैं बरसीम काटने के लिए। बहुत टाइम पहले तो मैंने काटी है, तो एक बार देखते हैं कितनी कटती है। तो भाई सबसे बड़ा इशू रहता है इसमें दराती लग जाती है हाथ में। तो चलो पहले मैं एक बार काटता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ आपसे, क्योंकि भाई इसमें भी दोनों हाथों का यूज होगा। भाई एक हाथ से कैमरा पकड़ के एक हाथ से काटना तो पॉसिबल है नहीं। काटने के बाद मैं फिर आपसे मिलता हूँ। तो फाइनली भाई इतनी बरसीम काट ली है, वहां पर भी कटी हुई पड़ी है। मेरे तो बहुत ज्यादा पसीना निकलने लगा इतनी देर में। तो एक बार इससे पूरी को लोड करके देखते हैं इस पे, अगर हो जाएगी तो ठीक है, अगर नहीं होगी तो थोड़ी बहुत और काटेंगे फिर हो जाएगी। हो, हो, हो। उधर मेरे खेत में थोड़ी सी सरसों मेरी रह गई है खंदने के लिए। पापा बोल रहे हैं कि उस साइड किसी का कटर चल रहा है ऑलरेडी, किसी की सरसों खंद रही है और अब सरसों बहुत ज्यादा कम रह गई है। वो बोल रहे हैं कि चलो अपनी भी खंदवा देते हैं वहाँ पे, क्योंकि भाई थ्रेसर को फिर स्पेशल बुलाना पड़ेगा। अभी क्या है, खाने के लिए किसी का आया है तो मेरी भी खान देगा उसके साथ। तो अभी भाई जाना है सरसों वाले खेत पे, वहाँ पे देखना पड़ेगा। बाकी भाई करना कुछ नहीं है, क्योंकि जो ट्रैक्टर वाले होते हैं ना वो भूसा लेते हैं और भाई जो सरसों होती है ना उसे खुद खानते हैं और खुद की लेबर लेके आते हैं। बस ये है कि वहाँ पे देखने के लिए जाना पड़ेगा और सारा सामान अपना लेके जाना पड़ेगा। और यहाँ पे उठाने के लिए आया हूँ मैं ये। वैसे भाई मैं आज मुर्गियों के लिए स्टैंड बनाने जा रहा था, उनके खाने के लिए स्टैंड बनाने जा रहा था। उसके लिए मैंने ये चोबा वोबा इकट्ठे की थी और ये पाइप किए थे। और भाई मुझे लग रहा है कि आज का दिन भी भाई बहुत ज्यादा बिजी है, क्योंकि जब मैं इस साइड आया था तो मैंने सोचा चलो पहले अपनी बरसीम काट लेता हूँ। और भाई यहाँ पे जमुना के ऊपर भी घाम आ गई है, तो भाई इससे भी छाई में करना पड़ेगा। हटो जमुना, इसे तो रख देता हूँ मैं यहीं पे। आज भाई इसका नंबर आना थोड़ा सा मुझे मुश्किल लग रहा है। और भाई जमुना को भी बांध देता हूँ छाई में कि घाम आ गई है अब इसके ऊपर। और जो बरसीम है उससे बसौरी में रख देता हूँ, वहाँ पे क्या है धूप पड़ेगी तो भाई सिकुड़ जाएगी। आओ अब इसने खाना यहाँ पे स्टार्ट किया है। अभी मुझे जाना है खेत पे, अगर मैं इससे यहीं पे छोड़ दूंगा तो फिर धूप आ जाएगी इसके ऊपर बहुत ज्यादा, और पता नहीं मुझे खेत पे कितना टाइम लगेगा। आ जाओ चलो। वैसे तो एक चीज और है इसके साथ, भाई इसने जंप बम्प भी करना बंद कर दिया है। वैसे क्या था इतनी दूर तक ये जंप करती थी, अभी आपने देखा होगा कितनी ज्यादा नॉर्मल आई है ये यहाँ पे। आज भाई मैं अपना पूरा दिन के रूटीन ही एक तरीके से रिकॉर्ड करूंगा, जो जो भी काम है वो सारे काम आपको दिखाऊंगा। भाई पसीना अभी से आना स्टार्ट है मेरे, तो भाई आप चलते हैं जल्दी से खेत पे।
तो अभी भाई कटर खड़ा है उस साइड, उसका खंदने के बाद फिर शायद मेरा नंबर लगेगा। भाई धूप भी बहुत ज्यादा होने लगी है, गर्मी भी बहुत ज्यादा पड़ने लगी है। और इस साइड कई सारे पेड़ थे आम के, बट कटवा दिए जिसके भी थे। अभी मैं बैठा हूँ इस वाले पेड़ के नीचे, कितना छोटा है, एक दो पेड़ ऐसे बचे हैं भाई जो घाम बचा लेते हैं। और धीरे धीरे करके मैं सोच रहा हूँ जिस दिन सारे पेड़ कट जाएंगे उस दिन क्या होगा। ट्रैक्टर आ रहा है, मेरे खेत में ही आ रहा है। तो अभी जल्दी से खन जाए भाई, क्योंकि मुझे रेलवे स्टेशन पे भी जाना है। एक घंटे का टाइम है मेरे पास और मुझे लग रहा है कि एक घंटा यहीं पे लग जाएगा।
कहाँ से आओ जहाँ में ना आए लकड़ियाँ।
वहां पर ट्रैक्टर लग रहा है और वो लोग अपना इकट्ठा कर रहे हैं। ट्रेन का टाइम हो गया है तो मैं अभी जा रहा हूँ स्टेशन और फिर उसके बाद स्टेशन से लौट के आऊंगा वापस। भाई मेन प्रॉब्लम क्या है, स्टेशन पे एक स्ट्रीट फीमेल है और सुबह से वो दो लोगों को काट चुकी है मेरे गांव के। एक लोग तो मेरे परिवार के ही हैं, उन्हें काटा भाई, पैर में बहुत ज्यादा ब्लड निकल रहा था। अभी क्या है, मेरी मम्मी आ रही है इस वाली ट्रेन से, इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी जा रहा हूँ। ऐसे तो मैंने कॉल करके उन्हें बोल दिया है, ध्यान रखना अगर कोई भी स्ट्रीट डॉग है तो उसके इर्द गिर्द मत जाना। अब ये तो भाई कंफर्म नहीं पता है कि वो क्यों काट रही है, हो सकता है भाई उसके बच्चे हो या हो सकता है कोई और बात हो, तो इस चीज में रिस्क नहीं ले सकते हैं बिल्कुल भी। चलो चलते हैं जल्दी। यहाँ पे लगभग पूरा स्टेशन मैंने घूम के देख लिया, मुझे तो अभी नहीं दिखी है, बच्चे बच्चे होंगे इसलिए काट रही होगी। तो भाई फाइनली ट्रेन आ गई है, जल्दी चलते हैं नीचे। लो भाई जब तक मैं लौट के आया तब तक यहाँ पर सारी सरसों खंद भी गई और एक दो तीन चार पाँच छह। अभी पापा गए हैं ट्रैक्टर देखने के लिए जिसमें ये सारी बोरी रखी जाएंगी। भाई मेरे यहाँ पे क्या है, अगर आपकी सरसों है ना तो फ्री में सरसों खानते हैं कटर वाले और अपनी लेबर साथ लेके आते हैं। सरसों खाने के बदले भूस ले जाते हैं, इस वाले भूसे को भट्टे पे बेचते होंगे जिससे भाई ईंटें पकाई जाती हैं। पहले क्या होता था, ये खेतों में पड़ा पड़ा खराब होता था, सरसों की खदाई का भी पैसा देना पड़ता था भाई, और भूसा भी ये खराब होता था। तो अब ये है कि वो भूसा ले जाते हैं और भाई कुछ लोग तो ऐसा करते हैं कि सौ रुपए बीघा के हिसाब से देते भी है मेरे यहाँ पे। तो ये चीज इनकी मुझे बढ़िया लगी और ये अच्छे पैसों में बिकता होगा भट्टों पे, उनका भी काम चल जाता है और किसानों का भी काम चल जाता है। भाई आज सुबह ही किसान मुझसे बोल रहा था कि जब भी सरसों खदे मुझे बता देना, शायद उससे इस वाले भूसे की जरूरत है अपनी गायों के लिए। और बोल रहा था कि एक दो भक्कू बोलेगा क्योंकि उसका भूसा खत्म होने वाला है। अभी मैं उससे दो तीन बार कॉल कर चुका हूँ बट उसका कॉल नहीं लग रहा है। भाई उसका नेटवर्क का बहुत ज्यादा इशू रहता है जब भी वो घर के अंदर रहता है। अच्छा भाई मैंने एक चीज नोटिस की है कि जो भी मेरे गाँव के आसपास गाँव है, मेरा गाँव तो थोड़ा सा एडवांस है, थोड़ा क्या अच्छा खासा एडवांस है, बाकी जो मेरे आसपास के गाँव है वो उतने ज्यादा एडवांस नहीं है। वहाँ पे लोग क्या है अभी भी बहुत ज्यादा काम करते हैं और पूरी तरीके से खेती पर निर्भर रहते हैं। मेरे गाँव में क्या है बहुत से लोग हैं गवर्नमेंट जॉब वाले, उन गाँव के अंदर मैंने देखा है जहाँ पे लोग खेती पर निर्भर रहते हैं, लोग आपको कमजोर मिलेंगे, पतले मिलेंगे, हेल्दी भी मिल जाते हैं, मतलब बहुत कम हेल्दी मिलते हैं। बट उनके अंदर मैंने एक चीज नोटिस की है कि भाई कोई भी बीमारी नहीं होती है, मतलब जैसे डायबिटीज हो गई, ब्लड प्रेशर हो गया, और भी जो बीमारी होती है ना नॉर्मल देखने को मिल जाती है लोगों में, वो चीज उनके अंदर नहीं देखने को मिलती है बिल्कुल भी। और वो वैसे स्वस्थ होते हैं, हेल्दी होते हैं, लंबे समय तक जीते हैं। काफी बूढ़े बूढ़े भी वहाँ पे मिलेंगे आपको, और जो बूढ़े होंगे वो भी भाई हेल्दी समझ लो, वैसे देखने में बूढ़े लगेंगे, पतले लगेंगे, बट भाई काम बहुत कर लेते हैं वो, क्योंकि भाई उनके अंदर कोई भी बीमारी नहीं होती है ना। और भाई ये चीज है, मैंने देखा है कि जब कोई बंदा गाँव में रहता है, गाँव का खाता है और वो गाँव की तरीके से वहां पे रहता है, काम वाम करता है, तो भाई उसके अंदर बीमारियां कम लगती हैं। और भाई शहर में ज्यादातर आप देखो लोगों को, किसी को भाई बीपी की प्रॉब्लम होगी, किसी को डायबिटीज की प्रॉब्लम होगी, किसी को हार्ट की प्रॉब्लम होगी, बहुत सारी बीमारी है, ऐसे तो मुझे पता भी नहीं है। भाई गाँव के अंदर लोग हेल्दी बहुत रहते हैं। तो ठीक है भाई, अभी चलते हैं सीधा घर सरसों लेके, क्योंकि ट्रैक्टर आने वाला होगा, फिर उसके बाद मिलते हैं आपसे घर पे चल के।